नमस्कार दोस्तों, डिफेंस न्यूज़ हिंदी में आपका स्वागत है। आज की मुख्य सुर्खियाँ। पहला, भारतीय नौसेना को हाइब्रिड पनडुब्बी की पेशकश। जर्मनी के थिसेनक्रुप मरीन सिस्टम्स ने हाल ही में भारतीय नौसेना को पेश की जाने वाली एक पनडुब्बी का मॉडल प्रदर्शित किया। वो जर्मनी और नॉर्वे के लिए के वर्तमान में विकसित की जा रही टाइप 212 सीडी से काफ़ी मिलती जुलती है। हालाँकि टीकेएमएस ने इस बात की पुष्टि नहीं की है कि वह पनडुब्बी वास्तव में टाइप 212 सीडी है या भारत के लिए विशेष रूप से तैयार किया गया संस्करण है। मॉडल की टाइप 212 सीडी से बहुत मिलती जुलती समानता जिज्ञासा जगाती है, खासतौर पर उसके मुखौटेदार बाहरी पतवार के कारण। एक क्रांतिकारी स्टेल्थ डिज़ाइन जो पिछली पनडुब्बी डिज़ाइनों से एक महत्वपूर्ण बदलाव का प्रतिनिधित्व करता है। दृश्य समानताओं के बाद टीकेएमएस के अंदरूनी सूत्रों ने बताया सुझाव दिया कि बाहरी हिस्सा अत्याधुनिक 212 सीडी की तरह है, जबकि आंतरिक सिस्टम जो है वो पुराने टाइप 212 214 पनडुब्बी प्लेटफॉर्म पर आधारित होंगे और इसे एक नए एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम के साथ जोड़ा जाएगा जो अभी भी विकास के अधीन है। अगला, DRDO ने भारतीय नौसेना के लिए नौसेना एलसीए को आगे बढ़ाया। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी DRDO ने भारतीय नौसेना को नौसेना एलसीए यानी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट प्लेटफॉर्म हासिल करने के लिए मनाने के अपने प्रयासों को जारी रखे हुए हैं। सितंबर 2024 में DRDO के प्रमुख ने 8-10 नौसेना एलसीए विमानों के ऑर्डर के लिए संगठन के प्रयास को दोहराया, जिसका उद्देश्य शुरू में पायलट प्रशिक्षण था। हालाँकि भारतीय नौसेना की नौसेना एलसीए के लिए व्यापक महत्वाकांक्षाएँ हैं, जो अपने विमान वाहन संचालन के लिए पायलट प्रशिक्षण से परे भूमिकाओं की कल्पना करती है। अगला, अडानी डिफेंस वैश्विक जेट्स के साथ भारतीय नौसेना के आईएसआर और एईडब्ल्यू पर भी है। अडानी डिफेंस एंड बॉम्बार्डियर डिफेंस कथित तौर पर भारतीय वायुसेना को अपने आगामी इंटेलिजेंस, सर्विलांस और रिकॉनेसेंस, एयरबॉर्न अर्ली वार्निंग और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर कार्यक्रमों के लिए ग्लोबल सीरीज जेट की पेशकश करने के लिए चर्चा कर रहे हैं।
भारतीय वायुसेना वर्तमान में युद्ध क्षेत्र और ज़मीनी निगरानी अभियानों के लिए आईएसटीएआर यानी खुफिया निगरानी, लक्ष्य निर्धारण और टोही प्लेटफॉर्म की तलाश कर रही है। DRDO का सेंटर फॉर एयरबॉर्न सिस्टम इस प्लेटफॉर्म के विकास का नेतृत्व कर रहा है। अगला, लड़ाकू विमानों का बेड़ा 1965 के स्तर से नीचे चला गया, इस पे क्या किया जा सकता है? ये गंभीर संकट का सामना कर रहा है। भारत के लड़ाकू विमानों का बेड़ा इस समय गंभीर संकट का सामना कर रहा है, क्योंकि भारतीय वायुसेना में कार्यरत लड़ाकू विमानों की कुल संख्या पाकिस्तान के साथ 1965 के युद्ध के दौरान देखी गई संख्या से भी कम हो गई है। पुराने विमान और खरीद में देरी के कारण यह महत्वपूर्ण कमी भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए सीधा खतरा बन गई है, खासकर चीन और पाकिस्तान से बढ़ती चुनौतियों के सामने। अगला, भारत की 42 स्क्वाड्रन की ताकत की आवश्यकता का पूर्ण मूल्यांकन करने पर जोर। गौरव आर्या पॉडकास्ट पर हाल ही में हुई चर्चा में भारतीय वायुसेना के पूर्व vice chief of air staff air marshal Anil Khosla ने आईएएफ के लिए 42 स्क्वाड्रन की ताकत बनाए रखने के दीर्घकालिक लक्ष्य को संबोधित किया। भारत चीन युद्ध के बाद स्थापित यह लक्ष्य उस समय की खतरे की धारणाओं और सैन्य तकनीक पर आधारित था। खोसला ने तर्क दिया कि वे विमान क्षमताओं और भारत के सामने मौजूद व्यापक सुरक्षा वातावरण दोनों के संदर्भ में स्थिति में काफ़ी बदलाव आया है। हालाँकि उन्होंने जोर दिया कि तकनीक उन्नत होने के बावजूद भारत की मौजूदा स्क्वाड्रन ता, ताकत उसकी सुरक्षा ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अपर्याप्त है। न, अगला, LIDAR L I D A R का उपयोग करके रोटर प्रॉक्सिमिटी वार्निंग सिस्टम का विकास। इंजीनियरिंग और डिज़ाइन सेवाओं में अग्रणी टाटा एलेक्सी ने Sikorsky U H sixty Black Hawk helicopter के लिए LIDAR सेंसर का उपयोग करके रोटर प्रॉक्सिमिटी वार्निंग सिस्टम को सफलतापूर्वक विकसित किया है। परिचालन सुरक्षा को बढ़ाने के उद्देश्य से यह उन्नत प्रणाली अब उत्पादन में है, जिसकी डिलीवरी पहले ही शुरू हो चुकी है। नई तकनीक संभावित रोटर ब्लेड स्ट्राइक को रोकने के लिए वास्तविक समय निकटता डेटा प्रदान करके हेलीकॉप्टर पायलटों के लिए स्थितिजन्य जागरूकता में काफ़ी सुधार करती है, जो कम ऊंचाई वाली उड़ान और सीमित स्थान संचालन के दौरान एक महत्वपूर्ण जोखिम है। रोटर प्रॉक्सिमिटी वार्निंग सिस्टम एक अत्याधुनिक समाधान है, जिसे LIDAR सेंसर का उपयोग करके हेलीकॉप्टर्स के रोटर से के तत्काल आसपास की बाधाओं का पता लगाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसमें एक उन्नत हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन है जो कई डेटा स्ट्रीम को संभालने और उन्हें वास्तविक रूप से संशोधित संसाधित करने के लिए डिज़ाइन किया गया है ताकि सटीक और तेज़ पहचान सुनिश्चित हो सके। अगला, फ्यूचर फोर्सेज प्रदर्शनी में चमक। भारत की अग्रणी रक्षा कंपनी म्यूनिशन इंडिया लिमिटेड ने चेक गणराज्य में future forces exhibition and forum 2024 में अपना दमदार छाप छोड़ी है। चेक गणराज्य में भारत के राजदूत श्री रवीश कुमार द्वारा आधिकारिक रूप से उद्घाटन किए गए भारतीय मंडप में एमआईएल की अत्याधुनिक रक्षा प्रौद्योगिकी और समाधानों का समाधानों का प्रदर्शन किया गया। धन्यवाद।